जय जगन्नाथ, मैं Shibani Chakrabartty
मैं हरिशंकर चक्रवर्ती।
अपने channel BONG KALING FOOD TALES में आप सबका स्वागत करते हैं। महादेव जी के ऊपर जो हमारा सीरीज चल रहा है, आज उसका दूसरा एपिसोड है और आज हम बात करेंगे प्रभु लोकनाथ जी के बारे में, जो कि पुरी के क्षेत्रपाल हैं। क्षेत्रपाल क्यों हैं ये हम आगे बात करेंगे। और आज हम उनका एक प्रिय भोग भी बनाएंगे जो MAHA SHIVRATRI के ऊपर बनता है, MAHA SHIVRATRI के दिन बनता है और भगवान जी को बहुत प्रिय है। और ये खास MAHA SHIVRATRI के दिन भक्त भी बना के लेके आते हैं महा, महादेव के लिए। तो लोकनाथ जी जो हैं वो जगन्नाथ मंदिर और लोकनाथ मंदिर आपस में जुड़े हुए हैं। मतलब वो जगन्नाथ जी हरि हैं और लोकनाथ जी जो हर हैं। और जगन्नाथ जी के साथ उनका उस मंदिर का, लोकनाथ मंदिर का क्या नाता है वो हम आगे बात करेंगे। आप सबको पता होता है कि जगन्नाथ जी का जो रत्न भंडार है वहाँ के जो रक्षक हैं वो लोकनाथ जी हैं। मैं पहले जगन्नाथ मंदिर के साथ उनका जो क्या संबंध है वो बता दूं, बाद में लोकनाथ मंदिर के बारे में हम बात करेंगे। और जगन्नाथ मंदिर का जो स्वर्ण भंडार है उनके रक्षाकर्ता जो है लोकनाथ जी हैं। और पुरी का जो मैंने कहा कि क्षेत्रपाल हैं, मैंने अपने एक वीडियो में बताया था पांच पांडवों के बारे में जो कि पुरी की रक्षा करते हैं, प्रहरी हैं। और वो पांडव जो हैं, पांच पांडव और ये लोकनाथ जो हैं वो भीमसेन को रिप्रेजेंट करते हैं। और जो भी पांच पांडव पुरी में हैं वो महादेव ही हैं, लेकिन वो पांच पांडवों को रिप्रेजेंट करते हैं। तो लोकनाथ जी जो हैं वो रिप्रेजेंट करते हैं भीमसेन जी को। और जगन्नाथ मंदिर में जितने भी बाहर के रिचुअल्स होते हैं, स्नान, चंदन यात्रा हो गया और रुक्मिणी विवाह हो गया, इन सारे चीज़ों में प्रभु लोकनाथ जी का हिस्सेदारी होता है, वो बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं उसमें। और ये तो हो गया जगन्नाथ मंदिर के साथ लोकनाथ मंदिर का जो आ, क्या संबंध है। और लोकनाथ जी की अगर बात करें, ये बहुत पुराना मंदिर है, तकरीबन 1100 साल पुराना ये मंदिर है। और ये जगन्नाथ मंदिर से तक पश्चिम में है, तकरीबन दो या तीन किलोमीटर दूर है। और इस मंदिर की मान्यताएं हैं कि भगवान श्री राम जो थे वहाँ पर एक लौकी की पूजा की थी, मतलब महादेव को एक लौकी के रूप में पूजा किया था। और उड़िया में लौकी को बोलते हैं लाऊ। तो लोकनाथ जो थे वो पहले लाऊनाथ के रूप में प्रसिद्ध थे, बाद में वो लोकनाथ हो गए हैं। और ये भगवान जो हैं साल में एक ही बार दर्शन देते हैं। और वो MAHA SHIVRATRI के दो दिन पहले जो एकादशी होती है उसको बोलते हैं पंकोद्धार एकादशी। और इस साल वो 27 फरवरी को आ रहा है। और सिर्फ उसी दिन होता है जो पंकोद्धार होता है, पंख होता है क्या आपको बोलेंगे, साल भर भगवान जो होते हैं वो पानी के अंदर डूब के रहते हैं, उनके ऊपर फूल बेलपत्र सब दिया जाता है, तो वो जो सड़ जाता है तो कीचड़ बन जाता है। कीचड़ को उड़िया में बोलते हैं पोंको। तो वो जो पोंको जो होता है, जो कीचड़ होता है, उसमें से भगवान जी को साल में एक ही बार निकाला जाता है और वो होता है पंकोद्धार एकादशी। और वो जैसा मैंने कहा सत्ताईस तारीख को आ रही है। और उसके बाद वहाँ पर महाशिवरात्रि की जो पूजा होती है वो बड़े ज़ोरों शोरों से होती है। और ये जो भोग हम आज बनाने वाले हैं और वो भी वहाँ पर बहुत प्रिय है और वहाँ पर इसी दिन बनता है। तो जैसा मैंने अपने लास्ट वीडियो में कहा था कि दो तीन महादेव के मंदिर हैं उड़ीसा में जो शैव धाम हैं, बहुत पुराने हैं, तकरीबन हज़ार साल हैं। और ये भी मंदिर जैसा मैंने कहा तकरीबन 900 और हज़ार साल से है ये मंदिर, बहुत पुराना मंदिर है। और महाशिवरात्रि हो गया, चंदन यात्रा हो गया, और बैसाख मास के सोमवार, श्रावण मास का सोमवार और कार्तिक मास का सोमवार, ये जो होता है इस मंदिर में बहुत तामझाम के साथ मनाया जाता है। और ये कहते हैं कि महादेव के सर पर जो है वो गुप्त गंगा बह रही है और इसी के वजह से भगवान साल भर पानी के अंदर रहते हैं और बाहर नहीं निकलते और साल में एक ही बार निकलते हैं। और जिस पानी में भगवान रहते हैं और उस पानी को अगर आप किसी बीमार आदमी को पिला दो तो वो ठीक हो जाता है, चाहे वो कितना भी बीमार हो, ऐसे मान्यताएं हैं। इसलिए उस मंदिर में लोगों की बड़ी भीड़ होती है वो पानी लेने के लिए, क्योंकि अगर को, कोई हर जगह से मतलब हार कर आता है भगवान के दर पर, और बहुत सारे लोग वहाँ पे अच्छे होकर भी गए हैं, इसलिए वहाँ पर यह विश्वास है कि अगर लोकनाथ जी का पानी मिल जाए तो लोग ठीक हो सकते हैं। तो ये सारी मान्यताएं हैं उस मंदिर के साथ। जैसा मैंने कहा, हर और हरि महाशिवरात्रि के दिन जगन्नाथ मंदिर से आज्ञामाल आता है और जो मदन मोहन है जगन्नाथ जी की चलंती प्रतिमा वो और लोकनाथ जी की जो चलंती प्रतिमा होती है उनका मिलाप होता है, जिसको बोलते हैं हरिहर भेटो। भेटो मतलब मिलना, तो उनका भेटो होता है। और जैसा मैंने कहा कि जगन्नाथ जी के जो रत्न भंडार है उसका सुरक्षा लोकनाथ जी करते हैं, ये क्षेत्रपाल हैं। जगन्नाथ जी जो है पूरी धाम पूरी क्षेत्र के वो स्वामी हैं, वो अधीश्वर हैं, लेकिन क्षेत्रपाल जो हैं वो महादेव लोकनाथ हैं। तो खैर ये थी छोटी सी जानकारी लोकनाथ महाप्रभु के बारे में। I hope ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो चलिए अभी हम बनाना शुरू करते हैं भगवान जी का जो बहुत ही प्रिय भोग है लोकनाथ जी का घोसा चूड़ा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं लोकनाथ महाप्रभु जी का जो प्रिय भोग है, जो उन्हें MAHA SHIVRATRI के दिन लगता है, घोसा मतलब घसा चूड़ा।
आ, मैं पहले दो टाइप के चूड़ा घसा बना चुकी हूँ, एक चूड़ा कदमा बनाया था और चूड़ा घसा बनाया था। आ, लेकिन ये जो चूड़ा घसा है ये थोड़ा अलग है, क्योंकि इसमें जो हम चीज़ें यूज़ करेंगे उसका रेशियो जो होता है दूसरे चूड़ा घसा से अलग होता है। और बहुत सारे लोग होते हैं पोहा महादेव को भोग लगता है या नहीं। जी हाँ, महादेव को बहुत प्रिय होता है पोहा का भोग। नॉर्थ में तो जो चूरमा प्रसाद लगाया जाता है वो पोहा से बनता है या फिर आटे से बनता है, और चूड़ा घसा यहाँ पर बहुत पॉपुलर है। और जहाँ तक मैं लोकनाथ मंदिर की बात करती हूँ, शिवरात्रि के दिन ये खास लगाया जाता है, भगवान को मंदिर की तरफ से लगाया जाता है। और जो दर्शनार्थी होते हैं, जो भक्त होते हैं, तो लिंगराज लोकनाथ महाप्रभु को दर्शन के लिए आते हैं, वो अपने घर से भी चूड़ा, पोहा और नारियल, जो भी चूड़ा घसा के लिए सामान होता है वो साथ में लेके आते हैं और भोग लगता है। तो बेसिकली ये जो है ये MAHA SHIVRATRI SPECIAL भोग है लोकनाथ मंदिर में। जैसा मैंने कहा कि इसका रेशियो जो होता है दूसरा चूड़ा घसा से अलग होता है। दूसरे चूड़ा घसा में क्या होता है, पोहा की मात्रा ज़्यादा होती है, नारियल की मात्रा कम होती है। लेकिन यहाँ पर यह होता है, नारियल की जो मात्रा होती है, जितनी पोहा होता है उससे तीन गुना ज़्यादा अधिक होता है। इसलिए इस चूड़ा घसा का जो फ्लेवर होता है ये थोड़ा अलग होता है। यहाँ पर मैंने डेढ़ नारियल लिया है, मतलब एक नारियल और एक आधा नारियल लिया है, उसको मैंने ग्रेट कर लिया है। और आधा बाउल यहाँ पर मैंने सौ ग्राम के करीब पोहा लिया हुआ है, ये सौ ग्राम पोहा है, उसको मैंने दरदरा पाउडर कर लिया है। आपको उसको दरदरा पाउडर करना पड़ेगा। ये घी है और ये है शक्कर और ये है एक मसाला जिसमें इलायची है, लौंग है, काली मिर्च है और जायफल, थोड़ा सा जायफल है, उसको मैंने दरदरा कूट के इस तरीके का एक दरदरा सा पाउडर बना लिया है। और अभी हमें क्या करना है, दूसरा चूड़ा घसा में क्या होता है, सारी चीज़ों को धीरे-धीरे डालकर एक साथ उसको हाथ में ऐसे मथते हैं। लेकिन इसमें क्या होगा, सबसे पहले जो नारियल हमने यहाँ पे ग्रेट करके रखा है उसमें हम डालेंगे ये शक्कर और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा घी। सबसे पहले बहुत थोड़ा सा घी डालेंगे। और अभी हमें क्या करना है, यहाँ पर मैं रख देती हूँ घी को, और घी को, नारियल को और इस शक्कर को हमें अच्छी तरीके से हाथ में मिलाना है। और ये जब हाथ में अच्छी तरीके से हम उसको मिला लेंगे तो एक ग्लू की तरह हो जाएगा, मतलब एक आटे की तरह हो जाएगा। और उसके बाद हम इस पोहे को इसमें डालेंगे। जब तक ये शक्कर नारियल अच्छी तरीके से मिलके एक स्टिकी स्टिकी स्ट्रक्चर में नहीं आ जा, उसी कंसिस्टेंसी में नहीं आ जाता, तब तक हम इसमें पोहा नहीं डाल सकते। तो थोड़ा टाइम टेकिंग प्रोसेस है, तो अभी शुरुआत करते हैं। ये देखिए, उसको हाथ में ऐसे ऐसे मथा जाता है और ये देखिए नारियल और जो शक्कर हमने डाला है उसको नारियल के साथ अच्छी तरीके से मिलना है और इसी तरीके से हमें उसको मथना होगा। जो भी चूड़ा घसा बनता है उसको ऐसे ही अच्छी तरीके से मथा जाता है और एक आटे की तरह ये हो जाता है और ये भी हो जाएगा। तो अभी ये देखिए, तो अभी ये देखिए, ये देखिए, ये अच्छी तरीके से नारियल और शक्कर जो है अच्छी तरीके से मिल चुका है। ये देखिए पूरा मक्खन के जैसा हो गया है। तो अभी हम क्या करेंगे, जो पोहा हमने लिया है उसको डाल देंगे। ये 100 ग्राम पोहा है और थोड़ा सा मसाला हम इसमें डाल देंगे और वापस से उसको गूंथना शुरू करेंगे। जैसा हमने इसका जो प्रोसेस होता है, जैसा हमने आपको पहले बताया था, चूड़ा घसा का प्रोसेस होता है ये। और इस चूड़ा घसा के बारे में ये ऐसा कहते हैं कि अगर हम इसको दीवार पे फेंक देंगे तो ये दीवार पे जाके लग जाएगा। ये मतलब इस तरीके का ये चूड़ा घसा होता है। अभी हम क्या करेंगे, मिनिमम इसको पाँच मिनट तक हमें उसको इसे रगड़ना है, ऐसे मंथना है, ताकि जो मॉइस्चर है और वो जो पोहा है दोनों एक साथ मिल जाएं। मिलने के बाद पोहा जो है वो नरम हो जाए और उसके बाद जो है ये जो भोग प्रसाद है हमारा घोसा, घोसा चूड़ा, ये बन के तैयार हो जाएगा। अभी देखिए मैं आपको पाँच मिनट के बाद दिखा रही हूँ। ये देखिए जो नारियल है और जो पोहा है अच्छी तरीके से मिल चुका है और ये अच्छी तरीके से, ये देखिए मेरे हाथ में देखिए ये ऐसे लग गया है, ये देखिए ऐसे लग गया है, नीचे भी नहीं गिर रहा है। और इसी तरीके का जो है ये भोग होता है और ये बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। और अभी हम क्या करते हैं, इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं।
तो ये देखिए जो GHASA CHUDA BHOGA है लोकनाथ महाप्रभु का, ये बन के तैयार है। थोड़ा टाइम टेकिंग प्रोसेस है और थोड़ा मेहनत भी लगती है, क्योंकि अगर आप हाथ में उसको अच्छी तरीके से नहीं मंथेंगे तो उसका जो ऑथेंटिक स्वाद होता है वो बिल्कुल भी नहीं आएगा। और ये भगवान को बहुत पसंद है और MAHA SHIVRATRI के दिन यहाँ पे स्पेशली भोग लगता है। I hope भोग की रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। तो खैर आज के लिए इतना ही। घर में रहिए, स्वस्थ रहिए। जय जगन्नाथ, हर हर महादेव, जय माँ काली।